नहीं बैम्बो उसके स्टिक से मार खा के गया हूँ। बचपन में जाता था बदमाशी कर और हम लोग इधर बैठते थे। टीचर हैं जो मेरे टाइम पे थे, एक सर हुए और एक मैडम। हेलो अस्सलाम वालेकुम, मैं jawwad आप सभी का फिर से एक बार स्वागत करता हूँ इस नए ब्लॉग पे। तो आज की वीडियो में मैं आपको अपना जो है ना वो School दिखाऊंगा जहाँ मैं बचपन में जाता था बदमाशी करने, पढ़ने कम। लाइक यार बचपन में जो है ना बहुत शरारत करता था। ऐसे एक स्टोरी बताता हूँ। हुआ क्या कि एक बार मेरे को ना पढ़ने का मन नहीं था और मैं वहाँ गया ही नहीं School, मतलब कोचिंग, कोचिंग भी पढ़ता था, School भी उसी में पढ़ता था। तो वहाँ गया नहीं और घर पे आके बोल दिया जो मैडम है वो पोलियो की दवा पिला, पिलाई पूरे दिन तो थक गई इसलिए छुट्टी है, जबकि पढ़ाई था। बाद में किसी तरह पता चल गया और मेरे घर पे जो कुटाई हुई ना भाई पूछो नहीं, घर से लेके School तक वो बांस होता नहीं बैम्बो, उसके स्टिक से मार खा के गया हूँ। मतलब छोटा था, अकल उतनी नहीं थी और बदमाशी तो बहुत हद तक करता था। जैसे जैसे वो पुरानी चीज़ें मेरे याद आ रही है ना भाई, सोचता हूँ यार मैं ऐसा था। चलो कोई नहीं, एक टाइम रहता सब कोई बदमाश होता है। तो चलते हैं और आपको दिखाते हैं अपना School कौन कौन सा था, लाइक फर्स्ट वाला कौन सा था, उसके बाद कहाँ शिफ्ट हुए। तो ये वीडियो को, ये I know कि ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो नहीं है, बट आप लोग प्यार दो ताकि मेरा जो है ना, आ, मैं मोटिवेट हो सकूँ और आपके लिए ये ऐसे ऐसे कंटेंट ला सकूँ। तो गाइज़ ये रहा मेरा पहला वाला School जहाँ हम पढ़ते थे, बट यहाँ अभी जो है ना राशन का दाना वगैरह बांटा जाता है। जो सर थे महादेव सर और उनकी वाइफ पढ़ाती थी, तो उनको जो है ना मखनाई में गवर्नमेंट जॉब लग गया, तो वो यहाँ से मब्बी शिफ्ट हो गए। तो हम लोग इसके बाद जो है ना बगल वाले जो, अ, School है जो इसके बाद हम आपको दिखाएंगे, वहाँ हम लोग शिफ्ट हो गए थे। और इसका तीन पोर्शन है, लाइक छोटे बच्चे लोग यहाँ पढ़ते थे, फिर एक बीच में है और एक उससे अंदर है। और यहाँ पे ना एक नारियल का पेड़ हुआ करता था और यहाँ पे फूल वगैरह। और ये शंकर भाई की दुकान जो हम लोग बचपन में खूब आते थे, मतलब चॉकलेट वगैरह खाने के लिए, और अभी भी हैं वो। तो ये मेरा जो है ना फर्स्ट School था। फर्स्ट के बाद हम लोग अब आगे बताते हैं दूसरा School कौन सा था। हाँ, जो पहला वाला School है उसके बाद ये दूसरा वाला जो School मैं दिखाने वाला हूँ, ये दोनों जो है ना भाई का है, लाइक एक बड़े भाई और एक मझले वाले भाई। तो इसीलिए दिखने में कहीं ना कहीं सेम होगा, तो आप लोग ये नहीं कंफ्यूज कर देना अरे भाई ये वाला School भी पहले जैसा दिख रहा है। तो गाइस वो School से जब सर लोग चले गए थे तो हम आए थे यहाँ सरस्वती पब्लिक School. और गांव के हिसाब से ये School जो है ना कुछ इस तरीके का है। अंदर जो है लाइक सारी चीज़ वैसी की वैसी लगी हुई है। यहाँ पे बोर्ड हुआ करता था तो वो शायद अभी अंदर रख देते, पढ़ाने के टाइम वापसी बोर्ड ले आते। और हम लोग इधर बैठते थे नाइट के टाइम, सॉरी मॉर्निंग के टाइम इधर बैठते थे, और ऐसे जो, अ, आते थे शाम में ट्यूशन के टाइम तो इधर बैठते थे। और इधर से जो है ना अंदर भी है, एक इधर था और एक वो और उससे आगे अंदर भी था। वो बोर्ड जो बोले बोर्ड देखिए वहाँ पे लगा हुआ है।
यहाँ भी लगा हुआ रहता था बेंच वगैरह और उधर भी बेंच वगैरह लगा हुआ था। लेकिन अभी आप लोग को पता है कि ये जो है ना डेवलप हो गई है। लाइक बहुत सारे स्कूल्स, पहले इतने स्कूल्स नहीं हुआ करते थे ये। और मैं जो ये बता रहा हूँ ना, I think 2005-4 की बात है। वो टाइम पे उतने स्कूल्स नहीं हुआ करते थे और बच्चे बाहर नहीं जाते थे, बहुत रेयर केस में बाहर जाते थे, तो ये पूरा भरा हुआ रहता था। लेकिन अभी क्या है, नए नए स्कूल्स खुल रहे हैं, वो नए नए फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कर रहे हैं, तो वो हिसाब से सारे बच्चे जो है ना बाहर चले गए। तो ये तो ये दूसरा पॉइंट हो गया। एक है जो गवर्नमेंट, यानी कि यहाँ से निकलने के बाद जो है ना हम गवर्नमेंट स्कूल में गए थे, तो आपको जो है ना अब गवर्नमेंट स्कूल ले जाके वहाँ के बारे में बताते हैं, जस्ट ऊपर ऊपर बताते हैं, डिटेल में तो हम इसमें क्या ही बताएं। तो चलिए हम गवर्नमेंट स्कूल पहुँच के मिलते हैं। तो गाइज़ वो दो स्कूल तो दिखा दिए, और जो लास्ट वन स्कूल था जहाँ मैं अपनी समझो कि ये गांव में लास्ट अपना स्टडी किया था, वो मध्य विद्यालय उर्दू है, बट इसको ना फेमस नाम से जाना जाता है, जिसे ढेरुआ स्कूल बोले जाता है। तो ये रहा अपना स्कूल। अभी जो है ना ये वाली बिल्डिंग और जो सामने बिल्डिंग दिख रही है वो बिल्डिंग, ये बिल्डिंग पहले नहीं थी। पहले ये जो है ना, ये मेरे टाइम पे ये बन रहा था, और सामने वाली जो बिल्डिंग थी वो खपड़े वाली थी। वो कॉर्नर पे हम लोग का क्लास हुआ करता था। और ये वाली, ये जो बिल्डिंग देख रहे हैं ये पहले से ऐसी था, इसमें पहले राशन और किताब वगैरह रखा जाता था। एक बार याद है मेरे ख्याल से 2007 या 8 में एक सैलाब आया था और ये किचन जो था इसका दाना जो है ना ख़राब होके पीछे गिरा हुआ था। तो वो टाइम पे पूरे बच्चे आते नहीं थे, और आप लोग को पता है कि गवर्नमेंट स्कूल का हाल कैसा है। बट जब हम लोग आते थे तो घर से ना वो क्या बोलते हैं, बंसी और धागा लेके आते थे मछली मारने के लिए। लाइक चावल की बोरी उधर रखी हुई रहती थी, तो मछली वो सारे आके खाया करते थे। और मेरे टाइम के ना दो सर हैं, नाम मेरे को याद नहीं है, एक मैडम है जो कि इसी गांव की है और एक सर है। बाकी सारों का जो ना ट्रांसफ़र वगैरह हो गया। और चेंजेस स्कूल में देख रहे हैं, जो लोग मेरे साथ या मेरे क्लासमेट होंगे उनको अच्छे से आइडिया होगा स्कूल के बारे में कि पहले सामने को कैसा स्कूल हुआ करता था और अब कितना ये जो है ना चेंजेस। जैसे कि आप लोगों को बताए थे कि दो टीचर हैं जो मेरे टाइम पे थे, एक सर हुए और एक मैडम, मैडम का नाम शायद अनुराधा मैडम और सर का नाम अरुण कुमार। सॉरी मैं जो है ना भूल गया, एक्चुअली ये मेरे ख्याल से बारह से तेरह साल हो गया होगा, 2008-7 की बात है और अभी तेईस चल रहा है। और ये हमारे जो है ना करंट के प्रिंसिपल सर है। सर आपका नाम? मोहम्मद जकाउल हुदा। तो सर thank you, आपने परमिशन दिया और ताकि मैं अपने स्कूल को बता सकूं। और सर एक बात बता रहे थे लाइक कि पहले के कंपैरिजन में जो है ना अभी पढ़ाई में और दूसरी बात बिल्डिंग्स वगैरह में भी जो है ना इम्प्रूवमेंट हुआ है। तो जैसे जैसे क्या है टाइम और टेक्नोलॉजी बढ़ती रहेगी, कहीं ना कहीं इम्प्रूवमेंट होता ही रहेगा। और बाकी ये सारे जो है ना नए टीचर्स यहाँ पे हैं, हम तो किसी को पहचानते नहीं हैं, तो कोई नहीं। ये रहा Mera bachpan ka kuch yaadgaar, मतलब यहाँ से कुछ यादगार जुड़ा हुआ है, तो सोचा आप लोग के साथ शेयर कर दें। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिएगा। बाय बाय।